नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल stockmath में। दोस्तों, आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं कुछ बेहतरीन क्वालिटी stocks और इनमें से कुछ stocks में अच्छी गिरावट होते देखने मिल रही है। जी हाँ फ्रेंड्स, और इस समय क्या इन stocks में खरीदारी करनी चाहिए और करनी भी चाहिए तो क्यों करनी चाहिए, तो ये सभी बातें इस वीडियो में जानेंगे। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले इस कंपनी के रिटर्न को देखा जाए तो आप देख सकते हो कि लास्ट वन ईयर की जो रिटर्न दिखा रही है वो निगेटिव 28% के अराउंड देखने मिलती है और लास्ट फाइव ईयर्स की जो रिटर्न है वो आप देख सकते हो 46% की रिटर्न लास्ट फाइव ईयर्स की रही है। तो आप कहेंगे कि पिछले पाँच सालों में मात्र 46% की रिटर्न, तो ऐसे stocks में भला कौन निवेश करे? जी हाँ फ्रेंड्स, यही मैंने भी सोचा था, लेकिन आप इसके प्राइस चार्ट को ज़रा समझिए। 2018 से इस कंपनी का अगर प्राइस चार्ट देखते हैं तो ये आप देख सकते हो 13 अप्रैल 2022 तक इस stock की जो रिटर्न रही है तकरीबन 140% से ज़्यादा की रही है। जी हाँ फ्रेंड्स, और 2022 अप्रैल के बाद से इस stock में जो सडन फॉल देखने मिली है वहाँ तक ये stock तकरीबन 40% टूटा है। जी हाँ फ्रेंड्स, तो इतनी गिरावट हुई है क्योंकि इसके पहले रैली भी ज़बरदस्त आई थी। तो अभी के समय में ये stock खरीदने लायक है या नहीं है वो तो आपको इन stocks के फाइनेंशियल स्टेटमेंट से समझना चाहिए। जी हाँ फ्रेंड्स, तो फिलहाल में ये stock 1160 1150 के लेवल पर देखने मिल रहा है, जो अपने 52 वीक हाई से देखा जाए तो तकरीबन 45-50% के डिस्काउंटेड प्राइस पर आ चुका है। जी हाँ फ्रेंड्स, तो क्या इतनी बड़ी गिरावट में इन stocks में बाउंस बैक हो सकता है या नहीं हो सकता है, जिसकी आगे हम बात करते हैं। तो चलिए उसे अच्छी तरह से समझ के ही इन stocks में कोई भी डिसीजन आपको लेना है। सो फ्रेंड्स, ये समझना जरूरी है कि क्या कंपनी के परफॉर्मेंस बिगड़ चुके हैं बहुत बैडली, जो इतना इनके प्राइस में इम्पैक्ट हुआ है, या फिर किसी और रीज़न से कंपनी के प्राइस में इतनी बड़ी फॉल देखने मिल रही है। जी हाँ फ्रेंड्स, तो उसके लिए चलते हैं कंपनी के स्टेटमेंट पर, जहां कंपनी के क्वार्टर ऑन क्वार्टर परफॉर्मेंस को ऑब्जर्व किया जाए तो देख सकते हो कि कंपनी की रेवेन्यू लास्ट ईयर के दिसंबर क्वार्टर से फिलहाल में घटते देखने मिली है तकरीबन 70 करोड़ से लगभग लगभग, और वहीं कंपनी की ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी घटी है। देख सकते हो 95 करोड़ की ऑपरेटिंग प्रॉफिट जो थी वो 76 पर 6 करोड़ पर आते देखने मिली। और वहीं की बात करा जाए नेट प्रॉफिट की, तो कंपनी की नेट प्रॉफिट भी 67 करोड़ से 61 करोड़ पर आते देखने मिली। सो फ्रेंड्स, इनके ईयरली स्टेटमेंट को भी अगर एक नज़र देखें तो यहाँ भी कंपनी की रेवेन्यू में कोई ऐसी सडन फॉल देखने नहीं मिलती है। रेवेन्यू कंपनी ठीक ठाक दर्ज कर रही है साल दर साल। जी हाँ फ्रेंड्स, देख सकते हो, तो यहाँ पे कोई भी फॉल नहीं है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी देख सकते हो तो पिछले 4-5 सालों में कंपनी की ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी इंक्रीजिंग मोड में ही बढ़ते चली आई है। जी हाँ फ्रेंड्स, 2021 के ऑपरेटिंग प्रॉफिट के बाद 2022 में कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट ईयरली बेस पर थोड़ा गिरावट में जरूर देखने मिला था, लेकिन इतना कोई मेजर कंसर्न नहीं था। जी हाँ फ्रेंड्स, और वहीं कंपनी का नेट प्रॉफिट भी इसमें भी थोड़ी बहुत फॉल देखने मिली थी 2021 के बाद, लेकिन ये कोई बहुत बड़ा इशू नहीं है। और अभी भी मैं बता दूं कि इस stock में यहाँ पर आप इनका शेयर होल्डिंग पैटर्न देख सकते हो, जहाँ पर प्रमोटर्स की हिस्सेदारी बहुत ज़बरदस्त है, जिसमें से कोई भी शेयर प्लेस रखा हुआ नहीं है और डीआईज ने तो भर भर के इसमें स्टॉक उठाया है। जी हाँ फ्रेंड्स, देख सकते हो 22.43% की डीआईज के पास होल्डिंग है और एफआईज के पास है 3.19% की और पब्लिक के पास मात्र जो होल्डिंग है 1.43, यानी कि समझ सकते हो कि मार्केट में जो फ्लोटिंग shares हैं वो बहुत कम है। जी हाँ फ्रेंड्स, तो हम बात कर रहे हैं Sheela foam लिमिटेड इस कंपनी की। जी हाँ फ्रेंड्स, जो अभी के समय में मुझे लगता है कि इस stock में अच्छा खासा बाउंस बैक देखने मिल सकता है आने वाले टाइम फ्रेम में। जी हाँ फ्रेंड्स, और फाइनेंशियल वाइज भी ये कंपनी कोई बहुत ख़राब परफॉर्म नहीं कर रही है, ये भी समझ लीजिए। जी हाँ फ्रेंड्स, और ना ही इस कंपनी पर कोई बहुत बड़ा डेप्ट भी है। तो ये कुछ बातें हैं जो Sheela foam इस कंपनी के बारे में आप ध्यान में रखिएगा और मुझे लगता है कि इस stock में बाउंस बैक देखने जल्द मिल सकता है। जी हाँ फ्रेंड्स, और आज के दिन की बात करूँ तो ये stock तकरीबन फिलहाल में रनिंग मार्केट में तीन साढ़े तीन परसेंट की पॉजिटिविटी देखने मिलती है इस stock में। जी हाँ फ्रेंड्स, तो Sheela foam लिमिटेड कंपनी अच्छी है, बिजनेस अच्छा है। आप भी एक बार जरूर इनके फाइनेंशियल्स और fundamentals को समझने की कोशिश कीजिएगा, उसके बाद ही अपना फाइनल डिसीजन लीजिएगा। जी हाँ फ्रेंड्स, तो इस कंपनी को आप जरूर अपने रडार पर रखिए। फिलहाल में शॉर्ट रन में भी ये stock अच्छी खासी रिटर्न दे सकता है। तो अब बात करते हैं नेक्स्ट Multibagger stock की। तो इस stock में भी फिलहाल के समय में अच्छी गिरावट देखने मिलती है, जो अपने 52 वीक हाई से तकरीबन 20 से 25% डिस्काउंट प्राइस पर आ चुकी है। जी हाँ फ्रेंड्स, लेकिन क्या कंपनी ख़राब है, क्या कंपनी के फंडामेंटल ख़राब है? तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जी हाँ फ्रेंड्स, देख सकते हो कि पिछले एक सालों में मात्र 5-6% की पॉजिटिव रिटर्न देखने मिलती है और लास्ट 5 इयर्स में भी इस कंपनी के रिटर्न को देखा जाए तो ये आप देख सकते हो जो मोर देन 250% के ज़्यादा के रिटर्न देखने मिलती है इस stock में। जी हाँ फ्रेंड्स, तो बात कर रहा हूँ इस कंपनी के fundamentals की बात करें तो यह कंपनी फिलहाल एक मिड साइज कंपनी है। जी हाँ फ्रेंड्स, देख सकते हो तकरीबन 37,000 करोड़ की मार्केट कैपिटलाइजेशन वाली यह stock, जिसकी करंट प्राइस अठारह सौ पचासी नब्बे के दौरान देखने मिल रही है और इसका 52 वीक हाई आप देख सकते हो तो साढ़े छब्बीस सौ का देखने मिलता है। Stock के आर ओ सी, आर ओ ई दोनों भी बहुत सॉलिड हैं, देख सकते हैं आप भी। और कंपनी में सेल्स ग्रोथ बहुत सही है, प्रॉफिट ग्रोथ फिलहाल ट्रेलिंग 12 मंथ्स में घटते हुए देखने मिल रहा है, जो निगेटिव 25% की देखने मिलती है। जी हाँ फ्रेंड्स, कंपनी बिल्कुल भी डेप्ट फ्री है, मात्र 95 करोड़ की डेप्ट है इस कंपनी पर। रिजर्व आप देखेंगे तो कई गुना ज़्यादा इनके पास रिजर्व है, तकरीबन ढाई हज़ार करोड़ की तो रिजर्व कंपनी ने मेंटेन कर रखा है। जी हाँ फ्रेंड्स, बात करूँ इनके ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन की तो वो भी 14% का नज़र आ रहा है, तो यहाँ भी कोई कमी नहीं देखने मिलती है। जी हाँ फ्रेंड्स, तो इस कंपनी के आगे मैं बात करूँ जहाँ फाइनेंशियल और फंडामेंटल की बात की जाए तो रिसेंट क्वार्टर भी कंपनी के कोई ख़राब नहीं थे। जी हाँ फ्रेंड्स, देखा जाए तो, लेकिन लास्ट ईयर के 2021 के क्वार्टर से कंपनी के ऑपरेटिंग प्रॉफिट में थोड़ी बहुत डाउनफॉल जरूर देखने मिली थी, जहां इतना कोई बड़ा इशू नहीं था। और वहीं कंपनी की नेट प्रॉफिट में भी एक डाउनफॉल रही, जो 128 करोड़ से 95 करोड़ पर इस कंपनी की नेट प्रॉफिट भी देखने मिली थी। लेकिन वहीं पिछले क्वार्टर से कंपैरिजन किया जाए सितंबर 2022 से, तो कंपनी की रेवेन्यू, ऑपरेटिंग प्रॉफिट और नेट प्रॉफिट तीनों में ही अच्छी जंप रही है। लेकिन ईयर ऑन ईयर कंपनी अच्छे परफॉर्मेंस कर रही है, एक अच्छे बिजनेस से जुड़ी है। जी हाँ फ्रेंड्स, इस कंपनी की आप शेयर होल्डिंग पैटर्न भी देख सकते हो, जहां एफ आईज एंड डी आईज चौदह पंद्रह परसेंट तक की होल्डिंग रखते हैं इस stock में। जी हाँ फ्रेंड्स, तो हम बात कर रहे हैं astral पॉलिटेक्निक इस कंपनी की। तो astral लिमिटेड फिलहाल एक अच्छे गिरावट में मिल रहा है, बढ़िया कंपनी है। ये stock ऐसा है कि जहां हर गिरावट पर आप ऐसे stock में खरीदारी करके चल सकते हैं भाई, जहां आपको अच्छे खासे रिटर्न मिलते रहेंगे। जी हाँ फ्रेंड्स, तो समझने की कोशिश कीजिए कि मार्केट में गिरावट आते हैं तो आपको अच्छे stocks पर नज़र गड़ाए रखना है, जहां से आप शानदार रिटर्न बना सकते हैं। और वहीं आप चाहे तो ऐसे stocks में जो फंडामेंटल वाइज अच्छे हैं उनमें पोजिशनल ट्रेडिंग जिसे कहते हैं, स्विंग ट्रेडिंग जिसे कहते हैं, इस पैटर्न को भी अपनाकर आप अच्छे रिटर्न जनरेट कर सकते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, वो कैसे, वो आप देख सकते हैं। लास्ट फाइव डेज के अगर astral के चार्ट को देखें तो अभी कल के दिन में ट्वेंटी थर्ड फेब को देख सकते हो कि ये stock अठारह सौ पंद्रह रुपये के लेवल पर आया था। जी हाँ फ्रेंड्स, तो मार्केट में अगर एक्टिव रहते हो तो यहाँ से ये रैली देख सकते हो। आज के दिन ये stock तकरीबन चार परसेंट का रिटर्न बनाकर दे चुका है, यानी कि मात्र एक दिन में चार पाँच परसेंट की रिटर्न दे दिया। जी हाँ फ्रेंड्स, तो इस तरह से अच्छे stocks में काम कर सकते हैं, जहां पर आपको लॉन्ग रन में अगर ठीक है, लॉन्ग रन तो आपको वेल एंड गुड कि आप लॉन्ग टर्म में बाइंग करके ऐड ऑन करते रहें अपने पोर्टफोलियो में, लेकिन वहीं जिसे अगर रेगुलर इनकम के लिए शॉर्ट टर्म में कोई बढ़िया क्वालिटी stock ढूंढते हैं जहां पर आपको हर गिरावट में कुछ मौके मिले दो पाँच परसेंट अर्निंग के, तो वो ऐसे stocks में आप कर सकते हो, जहां पर astral लिमिटेड एक बढ़िया कंपनी हो सकती है। बिकॉज अगर गिरावट हो भी गई आपके खरीदारी लेवल से तो भी आपको अपनी पोजीशन लॉस में तो नहीं बेचनी है ऐसे stocks में, बिकॉज ये stock फंडामेंटल वाइज और क्वालिटी कंपनी है, तो घबराने वाली बात नहीं है अगर गिरावट होती भी है तो। जी हाँ फ्रेंड्स, तो ये दो कंपनियां astral और Sheela foam लिमिटेड, तो करंट में अच्छी गिरावट है इन दोनों stocks में, जहां पर बाइंग करके चल सकते हैं शॉर्ट टर्म के लिए भी और लॉन्ग टर्म के लिए भी। जी हाँ फ्रेंड्स, तो आज की वीडियो में बस ये दो कंपनी। उम्मीद करते हैं कि आज की यह वीडियो आपको जरूर पसंद आई हो। सो फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और इसी के साथ जो भी चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किया हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी जरूर हिट करें ताकि आने वाली क्वालिटी stocks की अपडेट आपको लगातार मिलती रहे। सो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।